हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू वेल अकैडमी मैं हूँ अब्दुल और लास्ट वीडियो में कॉंप्प्टर ओर्गनेजेशन स्टार्ट कर दिया था हमने और इस वीडियो में मैं आगे बढ़ने वाला हूं लास्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो वीडियो देख ले अगर सिंपल में बात करें तो हम जो भी प्रोग्राम लिखते हैं अगर आपने अभी तक प्रोग्राम लिखे हुए तो इंस्ट्रक्शन के प्रोग्राम कुछ इस तरह से होते हम लाइन बाइन इंस्ट्रक्शन लिखते हैं नो इसमें होता क्या है कि यह जो इंस्ट्रक्श लिया और वो instruction को machine जो होगा वो अपने instruction register में put up करेगा so instruction register क्या होता है यह इस तरह की format में होता है जहाँ पर first होता है mode यहाँ पर होता है opcode and third one होता है उसको बोलते है operand okay so यह तीन चीज़े instruction register में होती है और normally सारे computer में यहाँ पर present होती है now one by one सब के बारे में देखेंगे mode क्या है mode यानि addressing mode है वो क्या decide करता है कि हमारे operands किस तरह से दिये हुए now opcode क्या है suppose instruction addition multiplication कुछ भी operations perform करते हैं उसको हम opcode बोलते है addition multiplication division increment इस तरह के okay so यह opcode है अब जब operand की बात करते तो operand मतलब क्या है अगर मुझे दो number का plus करना है जैसे two plus three करना है तो यह जो plus है वो plus क्या है opcode है और two और three क्या है यह मेरे operand है now operand अलग-अलग तरह के होते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू यह जो operand होते है न वो memory में से लिये जाते है जैसा कि मैंने last time आपको बताया था कि directly हम memory access नहीं करते हैं हम memory में से suppose यहां से मुझे value लेनी है तो मैं इसका address ले लूँगा अगर मैं बात करे तो यहां पर लिखते इंट्राइड कामने क्या है यह एंट्राइस इंस्ट्राइड करना को मैं ऐसे 0 address instruction 1 address और 2 address नव यह जो operand है ना उसका address क्या है यहाँ पर बहुत सारी possibility है अगर 0 address है that means address की कोई चिंता ही नहीं है तो आराम से यह execute कर सकते हैं लेकिन जब अगर 1 address है या फिर किसी एक एक से ज्यादा address है तो यहाँ पर check करना पड़ता है कि कौन से mode में है कौन सा addressing mode यहाँ पर use किया जाता है why because बहुत सारी possibilities है कभी-कभी क्या दिया होगा directly आपको memory का address दे दिया गया होगा कभी-कभी register का address दे दिया गया होगा और कभी ऐसा address दिया गया होगा जो address बताता है कि हमारा memory का address memory में कहां पर यानि कि अगर आप बोलो तो यह जो address जिसकी मैं बात कर रहा हूं directly हम access करते है memory से तो क्या है memory का address है तो एक यह possibility होगी दूसरी possibility क्या होगी address of register अगर register में है तो तीसरी possibility क्या होगी address उसका दिया होगा जहां पर इसका address दिया होगा जहां पर memory का address दिया होगा तो यहां पर यह जो double pointer का थोड़ा बहुत डबल जैसा हो जाता है मुझे वहां का address दिया होगा जहां पर address exactly present है address of memory उसका address दिया होगा तो यह थोड़ा बहुत confusing जैसा लगता है लेकिन कुछ example solve करेंगे तो पता चल जाएगा अगर address instruction है one address है two address है तो आपको mode पता होना चाहिए तो इसलिए यह जो concept है न हम directly designing पे नहीं जाएंगे सो हम कहां से start करेंगे हम start करेंगे mode of addressing से सो next video से मैं start करने वाला हूँ addressing mode से लेकिन थोड़ा बहुत आपको मैं register के बारे में बता दूंगा क्योंके register का part अभी तक लिया नहीं है सो directly addressing mode नहीं जाएंगे basics of register देखेंगे types of organizations देखेंगे देन हम addressing mode से शुड़ू करेंगे उसके बाद upcode के बारे में and then हम आगे इस flow में बढ़ने वाले है इस वीडियो में मैंने instructions का basic आपको बता दिया किस तरह से instructions लिये जाते इंस्ट्रक्शन register के अंदर और किस तरह से यह सारी चीज़े perform होती है सो आपको पता होना चाहिए mode of addressing अभी क्या है यह आपको पता चल गया है upcode के है वो भी पता चल गया है और operand के है वो भी पता चल गया है और operand को addressing mode के इसाब से access किया जाता है इस पूरा concept आपको समझ में आ गया होगा अगर आप ने इस वीडियो को like ने किया तो like कर दीजिए और description में मैंने आपको notes दी है इस वीडियो की और जैसे जैसे videos होती जाएगी notes update होती जाएगी और description में सारी detail है कि notes आपको किस तरह से लेनी है now thank you so much for watching this video अगर आपने अभी तक वैल academy को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजिए और bell icon को press कर दी लिए ताकि मेरे जो भी updates है वो आपको regularly मिलते रहे so thank you so much and take care कर दो दो